नमस्कार दोस्तों, GS recipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम मिसलेनियस यानी विविध <clears throat> प्राचीन भारत के विविध प्रश्नों का भाग थ्री जो है वो अपलोड करने जा रहे हैं। इसके भाग वन और भाग टू अपलोड किए जा चुके हैं, आप पहले उसको जाके देख सकते हैं। <clears throat> तो पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि ईसा की तीसरी शताब्दी में जबकि हूण आक्रमण के हूण आक्रमण से रोमन साम्राज्य समाप्त हो गया, भारतीय व्यापारी आधिकारिक निर्भर हो गए थे। किस पर निर्भर हो गए थे? या जो निर्भर हो गए थे या दक्षिण पूर्व एशियाई व्यापार पर जो है या निर्भर हो गए थे। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब होगा। महत्वपूर्ण तथ्य क्या है कि ईसा की तीसरी शताब्दी में जब हूण आक्रमण से रोमन साम्राज्य समाप्त हो गया था तो भारतीय व्यापारी जो है वो दक्षिण पूर्व एशियाई व्यापार पर आत्मनिर्भर हो गए थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि छठवीं शताब छठवीं सातवीं शताब्दियों में एक मौर्य वंश जो है वह कहाँ शासन कर रहा था? वह शासन कर रहा था लाट में। Option number C is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि मौर्यों की एक शाखा जो है वो छठवीं शताब्दी छठवीं से सातवीं शताब्दी में लाट में शासन कर रही थी, जिसको सिसोदिया वंश के प्रारंभिक पुरुष जो है गुहिल ने हराया था। किसने? गुहिल ने हराया था और तदंतर जो है गहलोत वंश की स्थापना जो है वह हुई थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है वह है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि कत्यूरी वंश का संस्थापक कौन था? कत्यूरी वंश का जो संस्थापक था वह था Vasudev. Option number B is the right answer. महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि कत्यूरी वंश को कार्तिकेयपुर वंश के नाम से भी जाना जाता है। हर्ष की मृत्यु के पश्चात उत्पन्न जो है अराजकता की स्थिति की समाप्ति जो है वह 700 ईस्वी में कत्यूरी वंश की स्थापना हुई के साथ हुई थी। लगभग 700 से ले ईस्वी से लेके 1030 ईस्वी तक इस राजवंश के तीन से अधिक परिवारों ने शासन किया। और बागेश्वर लेख से इस राजवंश का प्रथम शासक जो है वह किसको माना जाता है? वह बसंत देव को माना जाता है। किसको? बसंत देव को है जो माना जाता है, जिसे जिन्हें वासुदेव के भी नाम से हम जानते हैं, जिन्हें किस नाम से? वासुदेव के भी नाम से जानते हैं। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब क्या है वह है option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि चचनामा के अनुसार छठवीं और सातवीं शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी क्या थी? सिंधु देश की जो राजधानी थी वह अरोड़ थी। Option number B is the right answer. ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि प्राचीन भारत में यौधेय जो है वह कौन थे? यौधेय जो थे एक गणतांत्रिक जनजाति थी। Option number C is the right answer. महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि प्राचीन भारत में यौधेय जो है एक गणतांत्रिक जनजाति थे और महाभारत में यौधेयों को युधिष्ठिर का वंशज बताया गया है। किनका? युधिष्ठिर का जो है वह वंशज जो है वह बताया गया है। और शक जो थे वह क्षत्रप रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख में भी योधियों का उल्लेख किया है। इन्हें वीर योद्धाओं के रूप में प्रस्तुत किया गया है। इन इनके चांदी, तांबे व पोटीन धातुओं के सिक्के जो है वह पूर्वी पंजाब में सतलज और यमुना नदी के मध्यवर्ती भूभाग से प्राप्त होती हैं। इनका जो इतिहास है वह सिक्कों पर आधारित है। ये कार्तिकेय की उपासना उपासना करते थे, जो श्री शिव जी के जो एक बे, बेटे थे जिनका नाम था कार्तिकेय जी, ये इनकी उपासना करते थे, जिसका अंकन जो है यह इनके सिक्कों पर पाया जाता है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब था वह था option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि यौधेय सिक्कों पर किस देवता का अंकन मिलता है? तो मैंने बताया था किसका अंकन मिलता है, कार्तिकेय जी का अंकन मिलता है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, अगले, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है कि जयपाल किस वंश का शासक था, किस वंश का था? तो यह जो था यह हिंदू शाही वंश का शासक था। Option number B is the right answer. महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए, महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि हिंदू शाही राज्य जो है पहला महत्वपूर्ण हिंदू राज्य जो है वह चिनाब नदी से हिंदू कुश पर्वतमाला पर फैला हुआ था और काबुल जो है उसमें सम्मिलित था। इस राजवंश ने लगभग 200 वर्षों तक अकेले ही अरब आक्रमण का सफलतापूर्वक सामना किया था, किंतु अंत में इनके शासकों को अफगानिस्तान यानी काबुल सहित छोड़ने पर बाध्य होना पड़ा था और उद्भांडपुर और बैहंद को उन्होंने राजधानी भी बनाया था। और लगभग 10वीं शताब्दी में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय जयपाल जो है, कौन? जयपाल जो है वह यहाँ का शासक हुआ करता था। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि वह कलचुरी शासक जिसका स्तंभ, स्तंभ लेख है बंगाल के वीरभूमि जिले से मिला है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? Option number D is the right answer. Karna जो है इसका जो स्तंभ लेख जो मिला है बंगाल के वीरभानु, वीरभान जिले से जो है वह मिला है। Option number D is the right answer. महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि कर्णदेव यानी कलचुरी त्रिपुरी वंश का सबसे शक्तिशाली राजा था। उसके कुल आठ अभिलेख जो है वह मिलते हैं जिनसे उसकी उपलब्धियों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। इसमें रीवा का अभिलेख, वाराणसी एवं प्रयाग का ताम्रपत्र अभिलेख एवं बंगाल के वीर, वीरभूमि से प्राप्त अभिलेख जो है वह महत्वपूर्ण है। और कोक्कल जो है, ये पहले नंबर पे जो लिखा हुआ है कोक्कल, कोक्कल प्रथम जो है वह कलचुरी वंश का प्रथम राजा था। उसने प्रतिहार भोज को पराजित किया था। और गांगेय देव कलचुरी वंश का सबसे, ये जो गांगेय देव जो है, गांगेय देव जो है यह कलचुरी वंश का प्रतापी राजा था। और जबलपुर के अभिलेख से हमें ज्ञात होता है कि उसने वट वृक्ष के नीचे निवास करते हुए अपने प्राणों का जो है, जो है वह त्याग किया था। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि अगला प्रश्न है कि दंडी महादेवी किस वंश की स्त्री शासक थी? किस वंश की स्त्री शासक थी या भौमकर वंश की स्त्री शासक थी? Option number A is the right answer. महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि भौमकर वंश जो है वह आठवीं से लेकर दसवीं शताब्दी के मध्य पूर्वी भारत के कुछ भागों पर शासन करने वाला राजवंश था। इसी वंश में गौरी महादेवी, बकुल महादेवी, परम महेश्वरी, दंडी महादेवी ने राजस्व जो है वह प्राप्त किया था। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि चक्रवर्ती क्षेत्र की परिकल्पना का जो विकास हुआ था वह किनके समय हुआ था, या हिंदू पुराणों में इनका, इनके बारे में बताया गया है। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि चक्रवर्ती क्षेत्र की अवधारणा जो है वह वस्तुतः गुप्तकालीन हिंदू पुराणों से संबंधित है। और कालिदास जी ने भी चंद्रगुप्त द्वितीय यानी विक्रमादित्य के साम्राज्य विस्तार की तुलना जो है वो अयोध्यावंशी राजा भृगु एवं दिलीप की दिग्विजय से की है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि नालंदा महाविहार के अंतिम कुलपति कौन थे? जो अंतिम कुलपति थे उनका नाम क्या था? उनका नाम था राहुल श्रीभद्र। क्या नाम था उनका? Rahul Shribhadra. Option number A is the right answer. Nalanda Mahavihara के जो अंतिम कुलपति या मठाधीश जो थे वो राहुल श्रीभद्र थे। ये विश्वविद्यालय के आयुर्वेद विभाग के, कौन से? ये आयुर्वेद विभाग के प्रमुख भी थे। इन्हीं के समय बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को जलाकर बर्बाद कर दिया था। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि कौशेय शब्द का प्रयोग जो है वह किया गया है, किसके लिए किया गया है? यह किया गया है रेशम के लिए। Option number C is the right answer. कौशेय शब्द का प्रयोग जो है वह रेशम के लिए किया जाता था। इससे निर्मित उत्तरीय वस्त्र जो थे जिसे साधु या सन्यासी धारण करते थे उसे दुकुल कौशेय कहा जाता था। क्या? उसे दुकुल कौशेय जो है वह कहा जाता था। इस प्रश्न का सही जवाब है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि बेलनाकार पाषाण मुद्राओं का उपयोग किस सभ्यता में किया जाता था? तो यह जो किया जाता था यह मेसोपोटामिया सभ्यता में किया जाता था। Option number D is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि यूनानी भाषा में मेसोपोटामिया का जो अर्थ है वो नदियों के बीच बीच की भूमि होता था। और मेसोपोटामिया सभ्यता जो है वो वर्तमान इराक के इराक में दो नदियाँ हैं, एक है दजला एक है दजला और दूसरा है फरात, नदियों के बीच के क्षेत्र में विकसित हुई थी। और सुमेर, बेबीलोन, कैंड्रिया तथा असीरिया सम्मिलित रूप से मेसो मेसोपोटामिया जो है यह कहलाते थे। और मेसोपोटामियो मेसोपोटामिया में पुरातात्विक खोजों की जो शुरुआत हुई थी वह 1840 के दशक में हुई थी। इस सभ्यता में बेलनाकार पाषाण मुद्राओं का उपयोग होता था। ये मोहरें जो होती थी बीच में आर पार छिदी होती थी, इन पर चिन्ह अंकित होते थे। एक तीली लगा लगाकर गीली मिट्टी के ऊपर घुमाई जाती थी और इस प्रकार इनसे लगातार चित्र बनते जाते थे। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब था वह था option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि किस काल में अछूत की अवधारणा जो है वह स्पष्ट रूप से उद्दत हुई? किस काल में यह उद्दत हुई या धर्मशास्त्रों के समय में उद्भव हुई? Option number D is the right answer. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि गंधिकों ने सिक्के चलाए, इसका प्रमाण जो है वह कहाँ से प्राप्त होता है? इसका प्रमाण जो है हमें कौशाम्बी से प्राप्त होता है। Option number A is the right answer. Okay, गांधिक जो है जिसका शाब्दिक अर्थ गंध विक्रेता होता था किंतु वास्तविक अर्थ व्यापारी होता था। गांधिकों के संघ के सिक्के जो है वह कौशाम्बी के आसपास के क्षेत्रों में मिलते हैं। और त्रिपुरी, महिष्मती, विदिशा, एरण, माध्यमिक आदि नगरों का उल्लेख भी गंधिकों की ताम्र मुद्रा पर जो है वह मिलता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि रोम से भारत की ओर सोने के बहते जाने की बात किसने कही है? यह बात कही है प्लिनी ने। क्या, किसने कही है? प्लिनी ने। Option number D is the right answer. Kushan काल में भारत और रोम के बीच भारी व्यापार जो है वह शुरू हुआ था और प्रचुर मात्रा में सोना जो है यहाँ पहुँचने लगा था। और प्लिनी ने रोम निवासियों की कटु आलोचना यह कहकर की है कि वे विलास सामग्री खरीदने में भारतवर्ष को इतना सोना दे रहे हैं कि उनके देश को भारी आर्थिक क्षति जो है वह सहनी पड़ रही है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है वो option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि भारत के साथ व्यापार रोम के लिए अपूर्णनीय क्षति है, यह किसने कहा था? यह जो है यह कहा था प्लिनी ने। Option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि तीसरी शताब्दी में वारंग वारंगल जो है वह प्रसिद्ध था। वारंगल किस लिए प्रसिद्ध था? वारंगल प्रसिद्ध था लोहे के लोहे के यंत्रों और उपकरणों हेतु। Option number C is the right answer. महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि वारंगल जो है वह दक्षिण भारत का एक प्रमुख नगर का, कहाँ का? दक्षिण भारत का। यहाँ लोहे और उनके उपकरण जो है वह बनते थे। यहाँ लोहे के प्रमुख खाने भी थी। यहाँ के जंगलों में हाथी जो है वह भारी मात्रा में रहते थे। उनका उपयोग जो है वह सेना में गज सेना के रूप में होता था। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि भारतीय इतिहास के मध्यकाल में बंजारे शब्द सामान्यतः कौन होते थे? जो बंजारे होते थे ना वह मैक्सिमम व्यापारी होते थे। Option number D is the right answer. बंजारे जो है मुख्यतः घुमंतु समुदाय के होते थे। कौन से समुदाय के? <clears throat> घुमंतु समुदाय के होते थे। यह मूलतः राजस्थान में पाए जाते थे, किंतु वर्तमान में संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप में ये फैले हुए हैं। और बंजारा शब्द जो है वह संस्कृत शब्द वंचर वंचर से उत्पन्न हुआ है, जिसका तात्पर्य वनों में विचरण करने वाले से होता है। और जो बंजारे हैं वह पारंपरिक रूप से नमक और बैलों के आपूर्तिकर्ता व्यापारी माने जाते थे। अतः बंजारे जो है वो मुख्य रूप से व्यापारी समझा जा सकता है इनको। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि दक्षिण भारत में निम्न में कौन सा शब्द जो है वो वणिक ग्रामों हेतु प्रयुक्त हुआ है? तो कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है? वह नगरम शब्द शब्द प्रयुक्त हुआ है। Option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि अरघट क्या था? अरघट जो था वह किससे रिलेटेड था? या पानी के पानी को ऊपर उठाने का एक उपकरण होता था। Option number C is the right answer. ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि निम्न में से किसने मानसून की खोज की थी? जो मानसून की खोज की थी वह हिप्पालस ने की थी। Option number B is the right answer. ठीक है, और ईसा की पहली सदी में हिप्पालस नामक ग्रीक नाविक ने अरब सागर से चलने वाली मानसून हवाओं की जानकारी दी। इससे पश्चिमी एशिया के बंदरगाहों से व्यापार और अधिक सुगम हो गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से किस एक से बेगार का निर्देश होता है? किससे बेगार का निर्देश हमें होता है? वह होता है विष्टि से। Option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि प्राचीन भारत का निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण व्यापार केंद्र उस व्यापार मार्ग पर था जो कल्याण को वेगी से जोड़ता था? तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer. वो किससे रिलेटेड है? वह तगर से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? तगर से रिलेटेड है।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि हिंदू विधि द्वारा मान्य कर जो है वह कितना होता था? जो मान्य कर होता था वह एक बटे छः, उपज का एक बटे छठवां भाग होता था। Option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि प्राचीन भारत में सिंचाई टैक्स को क्या कहते थे? प्राचीन भारत में जो सिंचाई टैक्स होता था उसे बिदक भागम कहते थे। Option number A is the right answer. प्राचीन भारत में सिंचाई को, सिंचाई कर को बिदक भागम अथवा उदक भाग भी कहा जाता था। और अर्थशास्त्र की अगर माने तो अर्थशास्त्र के अनुसार नदी, सरोवर, कुएं से सिंचाई करने वाले कृषक से उपज का एक बटे पाँचवां भाग एवं राजकीय नहर से सिंचाई करने वाले से एक बटे तीनवां भाग जो है वह लिया जाता था और बिदक, बिदक भागम के रूप में वसूला जाना चाहिए था, ये लिखा हुआ है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब क्या है वह है option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि दास मुक्ति के अनुष्ठान का विधान जो है वह सर्वप्रथम किसने किया था? या जो किया था सर्वप्रथम, या किया था यवन, या किया था नारद ने। Option number A is the right answer. Narad ने लगभग पंद्रह प्रकार के दासों का उल्लेख करते हुए उनके मुक्ति का भी उपाय बताया है और स्मृतिकारों में सर्वप्रथम नारद ने ही इसका उल्लेख किया है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number A is the right answer. Okay, अ, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन अत्यंज नहीं थे? कौन जो है वो अत्यंज नहीं थे? वो यवन अत्यंज नहीं थे। Option number D is the right answer. और आज के अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अंतिम प्रश्न है कि सातवीं शताब्दी के बाद ब्राह्मणों का सबसे अधिक विरोध जो है वह किसने किया था? जो सबसे अधिक विरोध किया था वह कायस्थों ने किया था। Option number D is the right answer. और इस वीडियो की जो पीडीएफ है डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम लिंक से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो कैसी लग रही है ये सीरीज़ आप कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।